समस्क्राइब आप देख रहे हैं इस वक्त हम उन्वल नगर पंचायत में हैं उन्वल नगर पंचायत जहां कल बुद्वार को सीम साब का अगमन सीम योगी अदितनात यहां पे आ रहे हैं और जो दो बड़ी सौगात उन्होंने दिपाली के पहले बहुत बड़ा उन्वल को रोड आप देख रहे हैं न यह दो दिन पहले यानि कल रात और परसों से यह रोड पुरी गध्धा थी लेकिन उसे गध्धा मुक्त किया गया है दो दिन में यहां पे वर्करों की लाइन लगा दी ठेकेदारों की लाइन लगा दी और दो दिन में इस रोड को चम चम बना सबसे जानते हैं कि सबसे जादा कालोनी कहीं मिली है तो उनवल में कालोनी तो दिखी लेकिन जो गड़े हैं वो वैसे की तैसे ही थे लेकिन इन दो दिन में पुरी तरीके से रोट को टेकुरेट किया गया है नालियां सही की गई है यहां तक की 24 घंटे 48 घंटे लगतार काम हुए हैं अभी भी आप देख सकते हैं जहां पर सीम साब आने वाले हैं मैं वह भी आपको दिखा काम थे यानि कल और आज हुए हैं और सीम साब को कलाना है उसके पहले यहां पर कोई काम नहीं था आप देखिए रोड देखिए और चुब कुए की बात कर रहा तो और वी मैं बहुत सी जगहां दिखाऊंगा आपको कि यह है उनवल का बाइपास उनवल बाइपास जिसको कल मानवी सीम साहब इसका उद्गाटन करने आप देख सकते हैं कि रातो रात काम हो रहा है इसके पहले क्या था यहां पर अभी देखिए आधा कच्छा है मैं आपको दिखाऊंगा करीब 20 करोर से उपर जहां लागत है यह उनवल बाइपास अब आप देखिए किस तरीके से हैं पर काम हो रहा है कि देखते रही है मैं दिखा रहा हूं आधा काम लगवाग लगवागा अधा काम हो चुगा है और आधे से जादा काम बाकी है और इनके पास टाइम है आज रात बर का तो यह सब स्क्राइब के बाद से यहां पर काम की स्पिट दुगनी करी गई है काफी मलतूर वलकर मशीनी देख सकते हैं लगतार आ रही है और कई गाड़िया यहां तो मैं दिखा रहा हूं देखिए गाड़िया लदी हुई है और यहां पर यह काम देखिए पूरे आला अधिकारी यहां पर आ चुके हैं और लोग काम में स्पिड बढ़ा रहे हैं काफी वरकर को लाया गया मशीने हैं लेकिन आप देखिए काम की गुड़कता को देखिए और काम की तेजी को देखिए जो काम का जिस बाइपास का अनुल बाइपास का कल उत घाटन ह अनुल बाइपास के काफी ठेकिदार लोग भी हैं आप देखते रही हैं यह बाइपास है और यहां का काम देखिए बड़े-बड़े की टिक हैं इतर तो बिल्कुल से काम नहीं हुए हैं और यही बाइपास है जहां उत्गाटन होना है तो जहां तक सीम साब आएंगें व फ्रेश हो चुका है लेकिन इधर काम नहीं है अब देखना यह है कि आज रात तक यह काम किस तरीके से करेंगे काफी जहां तक मैं देख रहा हूं कि जहां मैं आएँ बहुत सी गाड़ीयां वहां भी खड़ी थी काफी ज़्यादा गाड़ीयां भी आने वाली हैं और काम तो बहुत से ठेके दारों को दे दिया गया है ठेका कि जल से जल आज इनको काम कंप्लीट करना है तो यह है उनुवल का विकास ठीक है जिस बाइपास को करीब 20 करोड से उपर लागत पैसे दे दिये गये हैं वहां का अब काम का नजारा देखिए कल माने में सीम साहब इसक की मुलाकात होगे रूबरू होंगे आप देखिए यहां के अहलत देखिए यहां भी बराबर किये जा रहे हैं